हेलो फैंस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले एक जुलाई से यहाँ पे दो बड़े बैंक हैं एक प्राइबेट का और यह एक पब्लिक सेक्टर बैंक का जो है यहाँ पे अपने सारे चार्जेस में यहाँ पे वो बदलाओ करने जा रहे हैं वो दोनों कौन से बड़े बैंक हैं वो सारा कुछ में आपको इस वीडियो में सारा कुछ में आपको डिसकसन करने वाला हूँ सबसे पहला बैंक है आपको यहाँ भारत इस्टेट बैंक और दूसरा आपको है यहाँ पे एक्सीस बैंक ये दोनों अपने एक जुलाई से यहाँ पर अपना बदलाओ करने वाले हैं और ये बदलाओ आपको पता होना चाहिए नहीं ता आपको जैदा पैसा यहाँ पर कड़ेगा सबसे पहले हम भारत स्टेट बैंक का बात कर लेते हैं सेविंग अकाउंट एक जुलाई से नहीं आपको चार्जेज यहाँ पर लग रहा है नहीं चार्ज एटियम से कैस वीडर और चेक बुक के इस्तमाल पर लागू किया जा रहा है बेसिक सेविंग बैंक डिपोजिट अकाउंट से महिने में चार बार मुफ में आप यहाँ पर पैसे निकाल सकते हैं इसके बाद बैंक चार्ज असूलेगा जो परती कैस निकासी पंदरो रुपे पलज जीएश्टी यहाँ पर तैक किया गया है SBI ATM के अलावा दूसरे बैंकों के ATM से निकासी पर भी इतना ही चार्ज आपको लिया जाएगा बेसिक सेविंग बैंक डिपोजिट अकाउंट में खाता धारकों को साल में 10 चेक यहाँ पर आपको मुफ्त दिया जाएगा उसके बाद 10 चेक वाली चेक बूग के लिए आपको 40 रुपे पलस GST चार्ज यहाँ पर आपसा सूला जाएगा 25 चेक वाली चेक बूग के लिए 75 रुपे पलस GST यहाँ पर आपसे लिये जाएगे Non-financial transaction पर कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा गरागों को SMS अलर्ट के लिए परती SMS 25 पैसे का यहाँ पर आपको भुकतान किया जाएगा SMS अलर्ट के इस मैक्सिमम 25 रुपे परती मा यहाँ आपसे लिया जाएगा बैंक की ओर से भेज़े जाने वाले परमोसनल मैसेज और OTP अलर्ट इस चार्जे में सामील नहीं होंगे अगर आपका विखाता इन दोनों बैंकों में किसी में सहे तो यह चार्जे आप हमेसा ध्यान में रखिएगा क्योंकि इन चार्जे को देखते ही नहीं तो आपका जो यहाँ पर है अकाउंट से कुछ-कुछ बैलेंस आपके करते रहेंगा तो आसा करते ये वीडियो काफी इंफॉर्मेटरी लगा अगर वीडियो थोड़ा ही पसंद चैनल सब्सकाइब कीजिए लाइक कीजिए दोस्तों में सेयर कीजिए चलिए उस्तों फिर मिलते हैं कि नहीं बीडियो गनेटरी के साथ तब तो के लिए अपना बहुत सब्सक्राइब लगे है गुड़ बाई टेक केर तैंक्यू बाई बाई